हेलो एवरिवन, वेलकॉम अगें टू लेंट वे देटिमन तो देखिए, रीट और सेकिंड ग्रीट के त्यारी करने वाले सबी विद्यार्टियों के लिए बहुत ही महतपून सूचना है चाहे वो फर्स्ट ग्रीट के त्यारी कर रहा हो क्योंकि यहां पर बच्चों के यह confusion आ रहा है कि हमारा 23-24 जुलाई को एग्जाम रीट का हो जाएगा उसके बाद हम किसकी तयारी करें क्योंकि सबी एग्जाम आसपास ही आने वाले हैं ठीक है, तो हम किसकी तयारी करेंगे तो देखें यहां पर एक जो है प्रैस विग्यप्ति आई है तो जिसमें आपको थोड़ा सा यह आइडिया लग जाएगा कि आप किसकी तयारी करेंगे राजिस्थान करम चारी चैन बोर्ड द्वारा यह प्रैस विग्यप्ति आई है अध्यापक सीधी भरती प्रतियोगी परिक्षा 2022 यानि कि रीट का एक्जाम देने के बाद आपका जो एक्जाम होगा सेकिंड एक्जाम वह होगा आपका थर्ड ग्रेट का एक्जाम इसको यदि आप पार कर लेते हैं तो आपकी नौकरी पक्की होगी ठीक है तो मादमिक सिक्षा बोर्ड राजिस्थान अजमेर द्वारा रीट पातरता परिक्षा 2022 का आयोजन 23 या 24 जुलाई 2022 को करवाया जाना प्रस्तावेत है तो ये आपका एक्जाम होगा 23 जुलाई को तो आप रीट की त्यारी जो है वो अभी अच्छे से करें आयोजित करवाई जाएगी और बोर्ड द्वारा उक्त परिक्षा महा जनवरी 2023 में आयोजित करवाई जानी प्रस्तावेत है तो इस वर्ष तो आपकी जो है जो ये एक्जाम होगा भरती का आपकी थर्ड ग्रेट का तो इस वर्ष नहीं होगा next year होगा तो ये जो है आपका confusion दूर हो गया होगा कि हम किसकी त्यारी करें जैसे ही आप जो है read की exam दे देते हैं उसके बाद आप जुढ़ जाएं जो बच्चे second grade की कर रहे है second grade की करें जो first grade की करें क्योंकि October, November इन दोनों में ही आपका 1st grade या 2nd grade का हो जाना चाहिए ये अनुमान है क्योंकि अनुमान लगाकर ही हम लोग तैयारी जो है वो करेंगे यहाँ पर कोई भी date जो है वो fix नहीं है यह चीज मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि जो बच्चा 1st grade की कर रहा है तो उसके साथ वो read की कर सकता है जो 2nd grade की कर रहा है वो 3rd grade की कर सकता है ठीक है क्योंकि यहाँ पर देखिए यदि आप 1st grade और 2nd grade दोनों को साथ में लेकर चल रहे हैं तो competition बहुत ज़्यादा हाई है बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है तो जैसे ही आपका 23-24 जुलाई को read का exam हो जाएगा उसके बाद आप जो है 2nd grade की तैयारी में जुट जाएं क्योंकि 2nd grade का जीके का जो 1st paper है आपका वो आपका जो 2nd exam होगा read का अध्यापक सीधी भरती प्रतियोगली परिक्षा का तो बिलकुल मिलता जुलता होगा तो वहाँ आपको पढ़ने में कोई problem नहीं आएगी चाहे समय कितना भी कम मिले ये चीज जो है वो मैंने बहुत ही सटीक तरीके से पहले भी आपको बताई थी ठीक है अब आप ऐसा कर रहे हैं यदि कोई बच्चा ऐसा कर रहा है कि 1st grade और 2nd grade को भी साथ में लेके चल रहा है तो देखिए उसके लिए बहुत जादा महनत करने की जुरुत पड़ेगी उस विध्यारती को यदि बहुत पहले से तयारी करता आ रहा है तो वह 1st grade और 2nd grade को भी साथ में लेके चल सकता है और यदि कोई 1 या 2 महिने से ही तयारी में लगा हुआ है 2nd grade की तो focus 2nd grade पर ही करिए read के paper के बाद ठीक है क्योंकि competition आपको पता है कि cut off जो है कितना high जाती है तो ये चीज जो है आपके लिए important है क्योंकि बच्चों को ये confusion है कि हम read के बाद 3rd grade के तयारी में लग जाएं या हम 2nd grade के तयारी में लग जाएं जो पता ही नहीं चल रहा है कि exam जो है वो कब होगा तो यहाँ पर ये अंदाजा तो लगा ही सकते हैं कि January में आपका read का exam होगा तो इससे पहले जो है जो भी जानकारी है तो उसके according आपका October, November तक आपका हो जाना चाहिए 1st grade या 2nd grade का ठीक है तो ये आपका confusion जो है वो दूर होता है तयारी जो है वो आप बहुत अच्छे से करिए तो दिखिए दो मन्त ही आपके जो है लग बचे है read के लिए ठीक है तो सबसे पहले read पर focus करें और साथ में 2nd grade का भी आप पढ़ते रहें जो भी पुराने student है जिरोंने पहले से read के तयारी की है तो वो 2nd grade का साथ में करते चलें तो ये जो है news जिससे की आपका थोड़ा सा confusion जो है वो दूर होगा कि हम जो है read के बाद किसकी तयारी करेंगे 1st grade की जो कर रहे हैं 1st grade की तयारी में लग जाएं मिलेंगे next video में thank you